हेलो फ्रेंड आज हम मेथी का प्राठा बनाएंगे मेथी का प्राठा विंटर सीजन में बहुत अच्छा लगता है इसके लिए हम फ्रेश मेथी लेंगे चले शुरू करते हैं यहाँ पे दोग का पाठा लिया है मैंने नमक चाहिए होगा अजवाइन रिट चली पाउडर हल्दी पाउडर हींग कड़ी वी मेथी घी सबसे पहले हम अजवाइन को आटे में इक्स करेंगे नमक ले लेंगे स्वादन साथ मैं एक छूटा चमच ले रही हूँ एक छोटा चमच रेच चली पाउडर थोड़ी सी हल्दी आदी छोड़ी चमच हींग यह सब चीजें आप अपने स्वादन साथ ले सकते हैं एक चमच खी इन ड्राइ मसालों को आटे के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे हम पहले जब यह अच्छे से मिक्स हो जाएं फिर इसमें बारीक कटीवी मेथी हम मैट करेंगे हरी सबजी में अच्छा कासा मौशिर होता है तो हम कोशिश करेंगे मेथी के मेथी में जितना भी मौशिर है उसे आटे में एब्सॉर्ब कर लें पहले इसलिए हम इसे टाइक दबाते हुए गूते गे मैंने ये मेथी थोड़ी देर पहले काट कर रखी थी तो इसमें इतना ज़्यादा पानी नहीं है तो उसके लिए मैं इसमें थोड़ा सा पानी एट करूँए पानी भी हमें थोड़ा थोड़ा एट करना है इतम जादा नहीं डालना है और जो भी पानी हमें एट करते हैं उसको अच्छे से पहले आटे और मेती के साथ मिक्स कर लेंगे और अगर रिक्वार्मेंट लगे तो ही और पानी डालेंगे यह आठा हमें थोड़ा टाइट ही गुथना होगा और हम जितनी मेहने दस्टाइम आठा गुथने में करेंगे उतना ही तेस्टी हमारा प्राठा बनेगा अगर आठा अच्छा गुथता है तो पुचिपके कभी नहीं और एजीली बर्न जाएगा मैंने यहां पर एक ग्लास से थोड़ा कम पानी लिया था और अल्मोस्टी पानी मेरा इसमें यूज हो जाएगा आठा मेरा रेडी है कुथके जतना पानी मैंने लिया था थोड़ा सा पानी उसमें से बचा है कि तो सारा पानी इसने प्सौर्ग कर लिया है अब इससे हमें पांच मिनट के लिए रेस्ट करना छोड़ेंगे पांच मिनट बाद यह हमारा रेडी है आठा अब इसमें से हम छोड़ी लोई तोड़ लेंगे यह आप अपने प्राठे के साइज के साब से तोड़ लीजे जितना बड़ा आपको और जितना थिक आपको प्राठा चाहिए उससे आप से गोला बना लेंगे इसे में आठे में लपेट लेती हूँ और फिर इसे हम रोल करेंगे यह आठा अच्छा सॉफ्ट गुथा है तो हमें रोल करने में कोई इसमें दिक्कत नहीं हो रही है अगर ही गीला होता है तो हमें बार-बार सुखा अटास पर लगाना पड़ता है यह अच्छे से रोल हो रहा है जिस साइज में भी आपको यह प्राठा चाहिए उतना हम रोल कर लेंगे इसको यह प्राठा रेडी है अब हम एक तवा रखेंगे गैस पर जैसे ही थोड़ा हीटब होता है इसमें हम प्राठा डाल देंगे और इससे हम धीमे आच में पकने देंगे जब तक यह पकता है तब तक हम अपना दूसरा प्राठा बेल लेंगे प्राठा की आप कोई सेफ रख सकते हो आप चाहें तो ट्राइंगलर प्राठा बना सकते हो यह इससे रोल करके एक लच्छा प्राठा बना सकते हो हमारा दूसरा प्राठा भी बिलकर रेडी है अब हम चेक कर लेते हैं कि हमारा प्राठा रेडी हुआ है कि नहीं एक तरब से अच्छे से सिक्किया है इसे हम फ्लिप कर लेंगे और अब इस पर ओल लगाने की बारी पहले हम एक साइट पर अच्छे से ओल लगाएंगे हम कोनों पर ओल लगाएंगे क्योंकि मेल्ट होके सेंटर पर ही ओल ने जाना है तो कोन ही अच्छे से अगर मौश होंगे तो वो जल्दी पकेंगे और कच्छे नहीं रहेंगे दूसरी तरफ भी पलटके हम ओईल लगा देंगे अब इसे दीमी आज पी दबा दबा के सेखना है बार पर फिलिप करते रहना है और जो आप प्राठा इस तरह सेख रहे हो तिहान आपका पूरा प्राठे पर ही होना चाहिए विएक हम अलड़ी प्राठा बेल के रख चुके है जैसी ही यह बन जाता है उसे हां तबे पर टाल देंगे ज़िए दीरे दीरे सेखने से अच्छे से इवनली को को होता है अब ही हमारा प्राठा अल्मूस्ट को को चुका है यह देखे हमारा प्राठा विलकुल रेडी है अब हम दूसरा प्राठा भी दवे पर डाल देंगे इसे भी हम दीमी आज पर कुकोने देंगे बाकर प्राठा बना लेगे वह मारा लास प्राठा एक दम रेडी है एक अफिक्रिस्पन आए यह देखे हमारे सारे प्राठे बनकर रेडी हैं आप से बटर चाहे या चाहर के साथ सर्फ कर सकते हैं इसमें खुद के अपने फ्लेवर हैं तो इसना कुछ ज्यादा जरूत इसमें पढ़ती नहीं है